Hello everyone, welcome back to my channel triple seven soul tarot में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई होप कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं, अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो मैं आप सभी लोगों के लिए रीडिंग करने वाली हूँ, मैं ट्विन फ्लेम और soulmate कनेक्शन के लिए रीडिंग करूँगी। जानेंगे आपके कनेक्शन में क्या अपडेट आया है, आपके ट्विन फ्लेम और soulmate कनेक्शन में आपके पर्सन, आपके डिवाइन मैस्कुलिन क्या कर रहे हैं अपनी लाइफ में, क्या सोच रहे हैं आपके बारे में, आगे चलकर क्या एक्शन लेने वाले हैं, कोई करंट चैलेंज अगर अभी इस कनेक्शन में है तो वो क्या है और डिवाइन किस तरह से आपको गाइड करेंगे, ये सारी बातें मैं आपको बताऊंगी। स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देख लेते हैं रीडिंग में क्या आता है आप लोगों के लिए। शुरू करने से पहले गाइस बता दूं कि ये general रीडिंग है, तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. Reading ये टाइमलेस भी है, <coughs> जब भी आप यहाँ तक पहुँचे आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले जानेंगे कि आपके डिवाइन मैस्कुलिन की लाइफ में चल क्या रहा है, क्या कर रहे हैं वो। Deception and envy, number seven. Wow, again number seven, number five, number seven again, triple seven angel number, sacrifice. तो क्या चल रहा है आपके डिवाइन मैस्कुलिन की लाइफ में? देखो यहाँ पे ट्रिपल सेवन एंजल नंबर है, यानी कि एंजल आपके पर्सन को देख रहे हैं, उनके कर्मास देख रहे हैं, क्या कर रहे हैं लाइफ में, ठीक है। क्योंकि राइट now आपके पर्सन पीस नहीं है आपके पर्सन के पास, जैसे कि कॉन्फ्लिक्ट एंड डिफीट का कार्ड है, काफ़ी हारा हुआ सा फील कर रहे हैं ये, या फिर बहुत थक गए हैं चैलेंजेस एक्सेप्ट करते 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 करते, थोड़े कंफ्यूज्ड हैं। हो सकता है इनको एक आंसर चाहिए, क्या करें ये, क्या एक्शन लें, तो डिवाइन से उसके लिए काफ़ी ज़्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हैं कि ये एक डिसीजन तक पहुँचे, इनकी कन्फ्यूजन जो है वो दूर हो जाए, इनको रास्ता मिले। देखो जितनी कठिनाइयों से ये पर्सन गुजर रहे हैं, उतना ज़्यादा इसके अंदर जो डिसेप्शन है, ये जो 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 ये इन्वी की जो फीलिंग है ना, ये ख़त्म हो रही है धीरे धीरे। आपसे ये प्यार करते हैं, लेकिन अभी इतनी हार्डशिप्स इस पर्सन के पास है कि ये आपको टाइम नहीं दे पा रहे, तो इसने ना ये कनेक्शन सेक्रीफाइस किया है कुछ टाइम के लिए।
ये इन्होंने यही डिसाइड करा है, हर चीज़ को ये साथ लेकर नहीं चलेंगे। तो अपने career के लिए या फिर अपनी पीस के लिए, मेंटल पीस के लिए ये अभी आपसे बात करना चाहते नहीं हैं, बिल्कुल भी नहीं। इस कनेक्शन को सेक्रीफाइस किया इस पर्सन ने और सही समय आने का वेट कर रहा है। पेशेंस रखे हैं इस पर्सन ने और यूनिवर्स की प्लानिंग पर बिलीव कर रहे हैं आपके डिवाइन मैस्कुलिन। ऐसा नहीं आपको भूल गए या आप, आपसे प्यार कम हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये तो बिल्कुल सोचना भी मत आप। लेकिन जिस जिस हालात से ये पर्सन गुजर रहे हैं ना, इन चीज़ों को देखते हुए ये आप आपके साथ अगर समय बिताएंगे तो इसको लगेगा कि पता है इसकी, इसका जो मन है ना वो ये बोलता है कि अभी एनर्जी ज़्यादा अपनी कन्फ्यूज़न को दूर करने में लगानी है, लाइफ के पैटर्न सॉल्व करने हैं, क्योंकि इसको पता है आप कहीं नहीं जाओगे, आपको आपका और इस पर्सन का कनेक्शन सोल कनेक्शन है, तो आप दोनों एक, एक दूसरे को भूलोगे नहीं, प्यार कम नहीं होगा। लेकिन यस, इस पर्सन ने इस कनेक्शन को सेक्रीफाइस किया है कुछ टाइम के लिए, जब तक कि ये इसकी सिचुएशन ठीक नहीं हो जाती। तो ये पेशेंस रख रहे हैं, यूनिवर्स की प्लानिंग पर भी ट्रस्ट कर रहे हैं। कुछ टाइम बाद, थोड़े टाइम बाद ये सिचुएशन चेंज हो जाएगी, ठीक है। देख लेते हैं आपके लिए क्या सोच रहे हैं अब। ट्रायम्फ नंबर सेवन, देखा थोड़े अगेन नंबर सेवन, एंजल बहुत सपोर्ट कर रहे हैं गाइज आप दोनों को। सेवन एक एंजलिक नंबर है और ये नंबर आ रहा है, इसका मतलब कि आप दोनों के साथ एंजल का सपोर्ट चल रहा है, आप डीमोटिवेट मत होना। Number two, waiting game, oh my god, okay और देखते हैं ये कार्ड आ रहा है, heartache and loss, solitude number nine. जल्दी जल्दी कार्ड्स आ रहे हैं आपके लिए। एंड हार्ट चाक्रा, इसका हार्ट चाक्रा हमेशा ओपन है आपके लिए, हमेशा हमेशा बैलेंस है। ये दिल से सोचते हैं, दिल से प्यार करते हैं, दिल से आपको याद करते हैं। इस टाइम इसको पता है इसका जो भी एक्शन है वो आपको हर्ट कर रहा है, आपको हर्ट कर रहा है, लेकिन ये ज़रूरी है आप दोनों की प्रोग्रेस के लिए। जानते हैं ये आपके लिए क्या सोच रहे हैं कि जल्दी से जल्दी जो भी डिले या सेपरेशन फेज़ आप दोनों के बीच में आ गया है अननेसेसरी, ये जल्द से जल्द ख़त्म हो जाए और ये पर्सन आपके पास आ जाए। ये इसकी प्लानिंग यही है आपके लिए। जैसे ही इसका ये डिले ख़त्म होता है, ये हार्डशिप का जो टाइम है, ठीक है, ये ख़त्म होता है, ये तुरंत फ़ौरन आपके पास आ जाएंगे, फ़ौरन। आपको बुलाने की भी ज़रूरत नहीं है, आपको कॉल मैसेज करने की भी ज़रूरत नहीं है, ये खुद आपको कॉल मैसेज करेंगे, खुद आपके पास आएंगे, क्योंकि यही माइंडसेट बनाया है इसने आपके लिए। और इसको पता है आप हर्ट हो, इस पर्सन को अच्छी तरीके से पता है। जो भी एक्शन ले, लिए हैं इस पर्सन ने या जो भी कर रहे हैं लाइफ में अभी, आप इसके एक्शन से हर्ट हो। लेकिन आपको हर्ट नहीं होना, आपको अपने पर्सन को और मोटिवेट करना है, आपको समझनी है ये सिचुएशन और अपनी लाइफ में आपको भी आगे बढ़ना है, रिग्रेट में आपको नहीं रहना है, क्योंकि ये आपके लाइफ में नेगेटिविटी लेकर आएगी जो कि बिल्कुल नहीं आनी चाहिए। ओके, तो बहुत ध्यान से सोच समझ कर सोचो चीज़ों को। रेनबो रिवाइवर, ये पर्सन चाहते हैं आप खुश रहें, मुस्कुराते रहें, अपना काम अच्छे से करें विदाउट एनी स्ट्रेस, ठीक है? क्योंकि इस पर्सन को फील हो जाता है आप कब खुश हैं, कब आप दुखी हैं, कब आप उदास हैं, सब समझ समझ पाते हैं ये पर्सन, क्योंकि आपका कनेक्शन ही ऐसा है। देखो इस पर्सन ने बाउंड्रीज बना ली है गाइस, ये अभी नहीं चाहते आपसे कांटेक्ट करें, तो हो सकता है सात दिन तक ही कांटेक्ट ना करें, सात दिन के बाद करें, या फिर हो सकता है सेवन वीक्स के बाद बात करें, ऐसा भी हो सकता है गाइस। कंपैटिबिलिटी, इवन कंपैटिबिलिटी है, प्यार है, रियल लव है, लेकिन फिर भी बाउंड्रीज बनी है तो इसके पीछे बहुत बड़ा रीज़न है। आपके पर्सन अभी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं अपनी लाइफ में, इसी वजह से ऐसा हो रहा है, वरना तो ये आपसे प्यार करते हैं। आपका, आप आपसे प्यार नहीं करेंगे तो किससे करेंगे? प्यार के साथ साथ तो आप पे सबसे ज़्यादा विश्वास भी है। चलो और देख लेते हैं। कीप एन ओपन माइंड, इस टाइम थोड़ा दिमाग खुला रखना पड़ेगा, सोच थोड़ी खुली रखनी पड़ेगी। नहीं बात कर रहे तो इट्स ओके, इस तरीके से। फ्लर्ट, आपको लग रहा होगा कहीं ये बाहर फ्लर्ट तो नहीं कर रहे, प्ले फुलनेस, ऐसे ऐसे आप आपके माइंड में नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं, तो यही है यहाँ पर चैलेंज। ऐसी थॉट्स आपको क्रिएट नहीं करने हैं बिल्कुल भी, ओपन माइंड रहने की ज़रूरत है, क्योंकि ये चीज़ें ना फिर ऐसे फील कराएगा आपको कि यहाँ कोई केमिस्ट्री नहीं है, यहाँ कोई भरोसा नहीं है, ट्रस्ट नहीं है, ठीक है। तो जो चैलेंज, ये चीज़ आपके पर्सन को भी फील हो सकती है, क्योंकि वो बात नहीं कर रहे तो आप भी तो बात नहीं कर रहे हो ना। बट ये सेपरेशन है गाइस, इसमें बात मत ही करो तो अच्छा है, अपने आप आएंगे। मैंने बोला ना, प्लेफुलनेस, फ्लर्ट और अनरिक्वायर्ड लव, ये सब चीज़ें बता रही है कि यहाँ पे कोई केमिस्ट्री नहीं है, अट्रैक्शन नहीं है, तो आप दोनों को ऐसा फील हो रहा होगा। तो ये बहुत बड़ा चैलेंज है आपके कनेक्शन के लिए कि आपको सेपरेशन में भी एक दूसरे को आ, मतलब आप वाइब्स भेज सक, भेज सकें, ठीक है। तो पॉजिटिव रहिए अपने कनेक्शन के लिए, ज़्यादा ओवर थिंकिंग आपको नहीं करनी चाहिए और नेगेटिव नहीं सोचना चाहिए अगर ये आपके डिवाइन काउंटर पार्ट हैं।
द हायरोफेंट, ये नेक्स्ट एक्शन के लिए मैं कार्ड निकाल रही हूँ। एट ऑफ वॉन्ड्स, देखा आ रहे हैं, ये कांटेक्ट आ रहा है इसके, इसकी तरफ से आपके पास आठ या नौ दिन बाद या सेवन डेज आफ्टर, ठीक है, आ जाएगा। ये अपने वर्क में बिजी हैं, ये आपको कांटेक्ट करेंगे, डोंट वरी। बहुत परेशान हैं अभी लाइफ में, काफ़ी स्ट्रगल देख रहे हैं अभी, ठीक है। किस लिए? ताकि ये एक पोजीशन, एक ऑनरशिप, एक रिस्पेक्ट अर्न कर सकें अपनी सोसाइटी में। तो ये चीज़ें हो रही हैं, लेकिन हाँ इसकी तरफ से कांटेक्ट आ जाएगा आपको, ठीक है। ये मैसेज कांटेक्ट कुछ ना कुछ आपको करेंगे, कॉल भी कर सकते हैं, तो परेशान मत होइए आप लोग। Within the next few weeks, हाँ मैंने वीक्स के लिए बोला ही था, सेवन वीक्स का भी मैंने टाइम दिया, तो विद इन द सेवन वीक्स, ठीक है, मिल, आ, ये कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर सेवन डेज बाद भी कर सकते हैं। हेल्पफुल पीपल आपकी ज़िंदगी में अब ना कुछ ऐसे लोग आना शुरू हो जाएंगे जो आपकी बहुत मदद कर सकते हैं आपके टारगेट को कंप्लीट होने में। और सेम चीज़ आपके पर्सन के साथ भी होगी, वो भी अच्छे लोगों से मिलेंगे और उनके भी बहुत सारे जो कन्फ्यूजन है वो सब दूर हो सकती है अच्छे लोगों से मिलकर। हेल्पफुल पीपल डिवाइन भेजेंगे, ठीक है, कुछ लोगों को आपकी लाइफ में, ताकि आपकी ज़िंदगी स्मूथ होना शुरू हो जाए, अच्छे से चले। ओके, तो गाइज़ ये अभी दोनों की ही अगर देखा जाए, कंक्लूजन निकाला जाए इस रीडिंग का, तो दोनों के पास हार्डशिप्स हैं और इस टाइम आपको कंसीडर करना है कि आप अपने रिश्ते पे विश्वास रखें, ठीक है, और नेगेटिव थॉट्स ना लाएं अपने अंदर। बाकी थोड़े टाइम के बाद चीज़ें ठीक हो जाएगी, जैसे ही आप थोड़ा सा टाइम बदलता है, चीज़ें बदलती हैं, तो ये सिचुएशन भी बदल जाएगी। Okay, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। तो अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।